टैक्स चोरी को लेकर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट बहुत ही सतर्क होता जा रहा है, इसलिए ज़रूरी है कि हम टैक्स की चोरी करने के बजाय कुछ ऐसी जगह पर अपना पैसा इन्वेस्ट करें जहां पर कि हमारा टैक्स तो सेव हो ही, साथ ही हमें अच्छे रिटर्न्स भी मिले अपने फ्यूचर में। आज के वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस बताने वाले हैं जहां पर आप पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपको अच्छे रिटर्न्स भी मिलेंगे, आपका टैक्स भी सेव होगा। फाइनेंशियल ईयर 23-24 ख़त्म होने वाला है, मार्च तक आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं अगर आप अपना टैक्स सेव करना चाहते हैं असेसमेंट ईयर 24-25 के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस जहां पर आप अभी अगर अपना पैसा इन्वेस्ट कर दें तो आप मार्च तक काफ़ी सारा यहां पर रिटर्न भी जनरेट कर लेंगे, साथ ही आपका टैक्स भी सेव हो जाएगा। सबसे पहले है एलआईसी यानी कि लाइफ इंश्योरेंस। एलआईसी का जो भी हम प्रीमियम पे करते हैं उस प्रीमियम पर हमें सेक्शन 80C में डिडक्शन मिलता है जो कि डेढ़ लाख रुपए तक आप क्लेम कर सकते हैं। एलआईसी का डिडक्शन हमें किस केस में नहीं मिलता है? अगर आपने अपने माता पिता के लिए एलआईसी ली हुई है या आपने अपने भाई या बहन के लिए ली हुई है या फिर आपने अपनी पत्नी के माता या पिता के लिए एलआईसी ली हुई है, उसका प्रीमियम आप पे करते हैं तो एलआईसी का डिडक्शन आपको नहीं मिलता है। इसका डिडक्शन हमें किन केसेस में मिलता है? जबकि आपने प्रीमियम खुद के लिए पे किया हो, अपनी पत्नी या पति के लिए पे किया हो या फिर अपने डिपेंडेंट चिल्ड्रन के लिए आप पे कर रहे हैं, तभी इसका डिडक्शन मिलता है। दूसरा अच्छा इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है एनपीएस यानी कि नेशनल पेंशन। 80C के अंदर आपको डेढ़ लाख रुपए तक का डिडक्शन मिलता है जो भी आप यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं। साथ ही इसमें एडिशनल पचास हज़ार रुपये का डिडक्शन मिलता है सेक्शन 80 CCD 1B के अंदर, यानी कि टोटल आप दो लाख रुपए पूरे साल में एनपीएस के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। डेढ़ लाख पूरा 80C में मिल जाता है और पचास हज़ार eighty C C D one B में मिल जाता है। एनपीएस में इन्वेस्ट करना एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है क्योंकि रिटायरमेंट पर आपके पास एक अच्छा खासा फंड हो जाता है और साथ ही आपको मंथली पेंशन भी मिलने लगती है। अगर आप अपना बुढ़ापा सुरक्षित करना चाहते हैं तो एनपीएस में इन्वेस्टमेंट अभी से स्टार्ट कर दें। इसके बाद तीसरा ऑप्शन आता है बैंक फिक्स्ड डिपॉजिट्स यानी कि बैंक में एफडीआर्स जो कि पाँच साल एंड अबव की होती है। एक साल, दो साल या तीन साल वाली एफडी पर हमें कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता है, लेकिन अगर हम पाँच साल या पाँच साल से ऊपर वाली बैंक एफडी बनवाते हैं तो उस पर हमें सेक्शन 80C के अंदर पूरा डेढ़ लाख रुपए तक का डिडक्शन मिलता है। अगर आप 80C के लिए बैंक में एफडी बनवा रहे हैं तो यहाँ पर लॉक इन पीरियड है पाँच साल का। पाँच साल से पहले आप इस एफडी को तोड़वा नहीं सकते हैं। बाकी सारी एफडीज़ में लॉक इन नहीं होता है, आप उसको जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो तुड़वा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ये पाँच साल वाली एफडी लॉक हो जाती है और आप इसे पाँच साल से पहले कैश नहीं करवा सकते हैं। जो भी इंटरेस्ट पोर्शन है वो टैक्सेबल रहता है as income from other sources, लेकिन एफडी की जो मैच्योरिटी प्रोसीड्स हैं वो पूरी तरह से एग्जेम्प्ट है। मैच्योरिटी पर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होता है, लेकिन जो भी ईयरली यहाँ पे इंटरेस्ट बनता है उस पर आपको टैक्स देना पड़ता है। इसके बाद है बहुत बढ़िया ऑप्शन पब्लिक प्रोविडेंट फंड। किसी भी पोस्ट ऑफिस या फिर नेशनलाइज्ड बैंक में आप पीपीएफ खुलवा सकते हैं। यहाँ पर भी आपको सेक्शन 80C के अंदर डेढ़ लाख रुपए तक का पूरा डिडक्शन मिलता है। साथ ही पीपीएफ ट्रिपल ई कैटेगरी में आता है, यानी कि इन्वेस्टमेंट पर आपका टैक्स सेव हो जाता है। इंटरेस्ट पोर्शन जो भी यहाँ पर आपको मिलेगा उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगता है। साथ ही जो इसकी मैच्योरिटी प्रोसीड्स है, जो मैच्योरिटी पर आपको पैसा मिलेगा वो भी पूरी तरह से यहाँ पर एग्जेम्प्ट है। पीपीएफ पर करेंटली सेवन परसेंट का इंटरेस्ट रेट चल रहा है, अच्छा खासा इंटरेस्ट रेट है। यहाँ पर एक ज़रूरी बात यह है कि इसका लॉक इन पीरियड काफ़ी लंबा होता है, पंद्रह साल का लॉक इन पीरियड है। पंद्रह साल तक आप यहाँ पर पैसा नहीं निकाल सकते हैं, आपको सिर्फ इन्वेस्टमेंट करना है। लेकिन लॉक इन पीरियड खत्म होने के बाद काफ़ी अच्छा खासा फंड आपको पीपीएफ से मिलता है। इसके बाद है ELSS mutual funds. Mutual funds तो कई तरह के होते हैं, लेकिन जो ELSS mutual funds हैं, जो टैक्स सेविंग म्यूचुअल फंड्स होते हैं, उन्हीं पर हमें सेक्शन 80C के अंदर डिडक्शन मिलता है। ELSS में भी आप पूरा डेढ़ लाख रुपए तक का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और ये पूरा 80C के लिए एलिजिबल है। यहाँ पर सबसे कम लॉक इन पीरियड होता है, सिर्फ तीन साल का यहाँ पर लॉक इन पीरियड है। उसके बाद आप ELSS को सेल आउट कर सकते हैं अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है। म्यूचुअल फंड्स को सेल आउट करने पर हमें जो प्रॉफिट होता है उस पर हमें कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ता है। अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो रहा है और ये एक लाख रुपए से कम का है तो ये पूरी तरह से एग्जेम्प्ट है, इस पर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ता। तो इस तरह से भी आप अपने पोर्टफोलियो को मेंटेन कर सकते हैं कि जैसे ही आपका एक लाख रुपए तक का प्रॉफिट हो वैसे ही आप सेल आउट कर दें, जिससे कि आपको कोई भी टैक्स ना देना पड़े। एक लाख से ऊपर जितना भी अमाउंट चला जाता है उस पर दस परसेंट का long term capital gain tax हमें देना पड़ता है। यहाँ पर हमने अभी तक जितने भी ऑप्शंस देखे वो सारे थे 80C के। अब हम 80C से अलग अगर हम बात करें तो बहुत बढ़िया दो ऑप्शंस हैं आपका टैक्स सेव करने के लिए। 80C में हमने यहाँ पर सुकन्या समृद्धि योजना को स्किप कर दिया है, उसे बिल्कुल भी मत भूलेगा। अगर आपकी डॉटर है तो सुकन्या समृद्धि योजना में इन्वेस्टमेंट करने से बढ़िया ऑप्शन कोई भी नहीं है। करेंटली यहाँ पर आठ परसेंट का इंटरेस्ट रेट चल रहा है। यहाँ पर भी लॉक इन पीरियड काफ़ी लंबा है, 21 साल का लॉक इन पीरियड होता है, लेकिन 21 साल के बाद जब इसकी मैच्योरिटी होती है तो आपको काफ़ी अच्छा खासा फंड यहाँ से मिलता है। अगर आपकी डॉटर है और वो 10 साल से कम की उम्र की है तो बिना सोचे समझे आप अपना पैसा सुकन्या समृद्धि योजना में लगा सकते हैं और पूरा डेढ़ लाख रुपए आप यहाँ पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो 80C की लिमिट तो आपकी यहीं पर पूरी हो जाती है, सुकन्या समृद्धि योजना में लगा दीजिए पैसा, 80C की लिमिट पूरी हो जाएगी, बाकी पैसा आप कहीं और किसी अच्छे ऑप्शन में इन्वेस्ट कर सकते हैं।
80C के अलग अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले आता है मेडिकल इंश्योरेंस। एक अच्छी मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी तो आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। जिस तरह से आजकल हॉस्पिटल्स का, साथ ही डॉक्टर्स की फ़ीस, साथ ही किसी भी बीमारी का इलाज, ये सब चीज़ें इतनी कॉस्टली होती जा रही हैं कि एक मेडिकल पॉलिसी आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। ये पॉलिसीज़ बुरे समय में हमारे बहुत काम आती हैं। हमारा जितना भी खर्चा हुआ हॉस्पिटलाइजेशन में या किसी बीमारी के ट्रीटमेंट में, वो सारा हमारा यहाँ से रिकवर हो जाता है। साथ ही हमें यहाँ पर इनकम टैक्स में डिडक्शन भी मिलता है। जो भी प्रीमियम अमाउंट हम पे करते हैं उस पर हमें अप टू 25,000 का डिडक्शन मिल जाता है। और अगर आपके पेरेंट्स सीनियर सिटीजन हैं और उनके लिए आप कोई भी प्रीमियम पे कर रहे हैं तो उस पर हमें up to fifty thousand rupees deduction मिल जाता है। जितना आपका प्रीमियम होगा उतना ही यहाँ पर डिडक्शन मिलता है। लिमिट है 25,000 इंडिविजुअल्स के लिए और 50,000 सीनियर सिटीजन पेरेंट्स के लिए। एलआईसी में हमने देखा था कि पेरेंट्स का डिडक्शन नहीं मिलता है, लेकिन अगर मेडिकल इंश्योरेंस है तो पेरेंट्स का डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं। और इसके बाद लास्ट ऑप्शन आता है हमारा होम लोन का। बहुत बढ़िया ऑप्शन है। अगर 80C और 80D में इन्वेस्टमेंट करने के बाद भी आपका काफ़ी सारा टैक्स बन रहा है तो आप एक होम लोन ले सकते हैं और सिर्फ इस एक ऑप्शन की वजह से आपका काफ़ी सारा टैक्स सेव हो जाता है। होम लोन में हमें कितना डिडक्शन मिलता है, जो भी ईएमआई हम पे करते हैं उसमें एक इंटरेस्ट पोर्शन होता है और एक प्रिंसिपल पोर्शन। इंटरेस्ट पोर्शन पर हमें up to two lakhs rupees deduction मिल जाता है सेक्शन 24 बी के अंदर as income from house property. और जो भी हमारा प्रिंसिपल पोर्शन है उसका डिडक्शन हमें सेक्शन 80C में मिल जाता है डेढ़ लाख रुपए। तो यहाँ पर हमने सात ऐसे ऑप्शंस देख लिए, 80C, 80D, साथ में होम लोन, जिसमें इन्वेस्टमेंट करके आप काफ़ी सारा टैक्स सेव कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे रिटर्न्स भी मिलते हैं। जब इन इन्वेस्टमेंट्स का मैच्योरिटी पीरियड ओवर होगा तो आप देखेंगे कि आपके हाथ में अच्छा खासा पैसा यहाँ पर आ जाता है। गलत तरीके से डिडक्शन दिखाकर टैक्स सेव करने वालों पर इस बार सरकार बहुत ही सख्त है। सबको नोटिस भेजे गए हैं और यहाँ पर काफ़ी अच्छी खासी पेनल्टी लगती है। 200 से 500 परसेंट तक की पेनल्टी है। साथ ही यहाँ पर इम्प्रिजनमेंट भी है। इन सारे इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस में जो भी आपके लिए सूटेबल हो, आपकी इनकम के अकॉर्डिंग आप इन्वेस्ट कर सकते हैं और अपना टैक्स भी सेव कर सकते हैं। साथ ही इनकम टैक्स के किसी नोटिस के झंझट से भी आप बच सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। Thank you so much for watching this video. बने रहिएगा हमारे इस चैनल के साथ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe and healthy. Bye bye.